नमस्कार दोस्तों स्वागत आप सभी का फास्टी स्टेडी प्लानर यूटूब चैनल पर साथियो यूपी ट्रिपल सी को पीटी की अंतिम तिथी बढ़ानी पड़ी देखे आपने सुबह अगी वीडियो में देखा होगा कि जो न्यूज पेपर की कटिंग थी कि चेर्मेन ने बताया है कि अंतिम तिथी गो नहीं बढ़ाया जाएगा लेकिन जैसा आपको पता होगा कि 24 लाग के आसपास रेजिस्ट्रेशन हुए हैं और अंतिम रूप से फोर्म केवल 15 लाग बच्चों ने भरा था आज का नोटिस है उत्तरप्रदेश अधिनस्त सेवा चैन आयोक का 21 जून 2021 का अभी अभी का जैके आयोक के विज्ञापन संक्षा 01 परिक्सा 2021 प्रारंबिक अहर्ता परिक्सा PET 2021 के अंतरगत आनलाइन आवेधन की परकिरिया दिनांक 25 पांच 2000 यानि 25 मईसे इसकी प्रारंब हुई थी ओनलाइन फोर्म की परकिरिया और 21 यानि आज तीन वजे तक इसके ओनलाइन फोर्म भरे गए है तक कुल 26 लाग 26,9549 अभ्यारतियों ने आनलाइन पंजी करन करा है यानि रजिस्ट्रेशन करा लिया है और देखे आज आज में सुबे 15 लाग बच्चों ने अंतिम रूप से सम्मिट किया था लेकिन अब 17,66,856 बच्चों ने अपना ओनलाइन फोर्म अंतिम रूप से सम्मिट कर दिया ह इस परकार पंजी करत अभ्यारतियों वे अंतिम रूप से आवेदन सम्मिट कर चुके अभ्यारतियों की संख्या में काफी अंतर है लगबग 9 लाग के आसपास जो ये बच्चे हुए हैं देखे 17 लाग के आसपास ने फोर्म भरा है अपना अंतिम रूप से और पंजी करन अपनी इमेल दिनांक 26 2021 द्वारा सूचित किया गया कि यहंतर विभिन बैंकों से आवेदन सुल्क के अंतरन में लगने वाले समय के कारण है जैसा कि आपको पता होगा कि ओनलाइन फोर्म तो बच्चे भर रहे हैं लेकिन उनकी फीस नहीं कट रही है तो आयोक द्वारा इ अंतिम्ति थी में कोई परिवर्तन नहीं किया जाएगा परंतु यदि अभ्यारती द्वारा उक्त अंतिम्ति थी के पूर अर्थात इकिस छे दोहजार इकिस की मद्धर आक्तरी तक अपना पंजी करण करा लिया जाता है लेकिन बैंक इस तर पर लगने वाले समय के करण आ अंतिम आवेदन अंतिम रूप से सम्मिट नहीं किया जा सकता तो उसके आवेदन सुल्क दिनांग 25 तक जमा तो देखें यह क्या है यह जो डेट बड़ी है यह पंजी करन की यानि रजिस्ट्रेशन अब कोई नहीं कर सकता आज मद्धर आत्री तक यानि 21 जून को रात 12 बजे तक आप इसका रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं अभी अभी समय है समें लगव 5 गंटे के आसपास अभी जो बच्चे रजिस्ट्रेशन कर देंगे उनका तो फोन भर जाएगा लेकिन जिनोंने अपना रजिस्ट्रेशन पहले कर दिया है उनका ओनलाइन फोन अंति अब देखें इनोंने इस बात को इस पश्ट रूप में दुबारे कहा है पुने इस पश्ट किया जाता है यदि किसी अभ्यारती द्वारा दिनांक 21-6-2021 की मध्यरातरी तक अपना पंजीकरन नहीं कराया गया तो उसके प्रारंभी का अर्था परिक्सा 2021 हितु आवेदन न यही एक सूचनाती जैदी वीडियो आपको पसंद आया हो तो हमारे चैनल फास्टी स्टेडी प्लानर को लाइक सेर और सब्सक्राइब करें धन्यवाद दोस्तों